लोगों से रिष्टे निभा कर बस एक ही बात सीखी है, किसी की हद से ज्यादा फिक्र करोगे, तो वो इनसान तुम्हें रद्दी के भाव समझने लगेगा, सिर्फ गलतियों का पुतला ही नहीं, बल्कि परिस्थितियों का गुलाम भी होता है इनसान, किसी के लिए कितना भ निभा ही जाते हैं, फिर से शुरू कर रहा हूँ जिन्दगी को जीना, इस बार औरों से ज्यादा खुद का खयाल रखूंगा, नाम उन्हीं का उँचा होता है, जो बस्ती से निकल कर हस्ती बन जाते हैं, कहने को तो सभी रिष्टे अच्छे होते हैं, पर असलियत में जो जब तक जीवन है, तब तक हसते रहो, क्योंकि अनुभव ही सर्वश्रेश्ट शिक्षक है, उमीद और विश्वास का छोटा सा बीज, खुशियों के विशाल फलों से बहतर और शक्ती शाली है, हमसफर चाहे गरीब हो, पर अच्छा होना चाहिए, जो आपकी इज़त करे क्योंकि गरीबी तो काटी जा सकती है, पर किसी बुरे इंसान के साथ जिंदिगी काटना मुश्किल हो जाता है, मशीन को जंग लग जाए तो पुर्जे शोर करते हैं, और उसी तरह अक्ल को जंग लग जाए तो जुबान शोर करती है, जब नोटों का रंग बदला, तो ल निर्धन होते हैं, लेकिन समय को बरबाद करने के बाद आप अपने जीवन का एक हिस्सा गवा देते हैं, नफरत कमाना भी इस दुनिया में आसान नहीं है, लोगों की आँखों में खटकने के लिए भी कुछ खूबियां तो होनी चाहिए, कुछ अपनों के साथ चलने की क या बात करें, हम इनसान के तो दो पैर भी, कभी एक साथ नहीं चलते, मिलावट का दौर है साहब, हां में हां मिला दिया करो, संबंद लंबे समय तक टिकेंगे, कुछ शिकायते बनी रहें तो बहतर है, चाशनी में डूबे रिष्टे, वफादार नहीं होते, लोग कहते ह तुमारी आस्तीन में साप रहते हैं, मैंने कहा क्या करूँ, मेरा वजूद ही चंदन का है, रहने दो हर किसी को अपने हाल पर, तूटे काच के टुकडे, अकसर समिटने वालों को ही चुपते हैं, गुमनाम सा होता है हर शक्स, शत्रंज के प्यादे की तरह, वजीर ना बन तब तक उसकी कोई एहमियत नहीं होती, मिलना है तो कद्र करने वालों से मिलो, इस्तमाल करने वाले तुम्हें खुद ही ढून लेंगे, जिन रिष्टों में आपकी मौजूद्गी का कोई मतलब ना हो, वहां से मुस्खुरा कर चले जाना ही बहतर है, जरूरी नहीं किसी क बद्धुआ ही आपको तभा करे, किसी का सब्र भी आपको बर्बाद कर सकता है, भीक में मिली महबत जहर से भी ज्यादा जहरीली होती है, उम्र ने तलाशे ली तो जेब से लमहें बरामद हुए, कुछ गम के थे, कुछ नम थे, कुछ तूटे, बस कुछ ही सलामत मिले, ज जुकि वो खोई नहीं थे, बदल गए थे, वक्त अच्छा था तो हमारी गलती भी मजाक लगती थी, आज वक्त बुरा है, तो हमारा मजाक भी गलती लगती है, दूरियों का गम नहीं, अगर फांसले दिल में नहों, नजदीकियां बेकार हैं, अगर जगा दिल में नहों, रिष्टों में वैसा ही संबंद होना चाहिए, जैसे हाथ और आँख का होता है, हाथ पर चोट लगती है तो आँखों से आँसु निकलते हैं, और आँसु आने पर हाथ ही उनको साफ करते हैं, अगर आप अपनी जिंदगी को अपने तरीके से नहीं जियोगे, तो लोग अ हर किरदार निभापाना, इनसान को बिखरना पड़ता है, रिष्टे समेटने के लिए, जिंदगी में हम किसी को छोड़ कर आगे इसी लिए नहीं बढ़ पाते हैं, क्योंकि हम खुद से ज्यादा लोगों की बातों पर ध्यान देते हैं, कि लोग क्या कहेंगे, दुनिया म भगवान को भी बिक्ते देखा है, दुनिया में सिर्फ दिल ही है, जो बिनाराम लिए काम करता है, इसलिए उसे खुश रखो, चाहे वो अपना हो या अपनों का, काश यो सड़कों की तरह जिंदगी की रास्ते पर भी लिखा होता, कि आगे खतरनाक मोड है, जरा संभल के सब को माफ करके सोचा करो, जिंदगी कल की महताज नहीं रहती, जिंदगी में बस दिल जीतने का मकसद रखो, दुनिया जीत कर तो सिकंदर भी खाली हात ही गया था, खामोशी से सुनता हूँ अपने खिलाव बाते, जवाब देने का हक मैंने वक्त को दिया है, अपनी कमज सोरियों को अपनी ताकत बनाओ, और मंजिल को अपने कदमों में पाओ, मूर्ख गुना करके दुनिया से बचना चाहता है, वो नादान ये नहीं समझता, सजा दुनिया नहीं समय देता है, आपका परिवार कितना अमीर है, ये माइने नहीं रखता है, असत्य की उम्र चाह कम हो या ज्यादा, लिकिन सत्य हमेशा अमर होता है, एक बात याद रखना, बढ़ापे में आपको रोटी आपके बच्चे नहीं, उनके दिये हुए संसकार ही किलाएंगे, जब भी उपर वाले से कुछ मांगो तो दिमाग नहीं, नसीब मांगना, क्योंकि मैंने दिमाग वालों को नसीब वालों के यहां काम करते देखा है, ढूनने पर वही मिलेंगे जो खो गए हैं, वो कभी नहीं मिलेंगे, जो बदल गए हैं, उस मोर पर है जिंदगी, न कहा जाता है, न रहा जाता है, मना लेंगे तुझे बड़े प्यार से हैं जिन्दगी, पता तो चले तो खफा क्यूं है जुबान खराब होना दिमाग खराब होने की पहली निशानी है अगर बिच्चु किसी से प्यार करे तो प्यार में भी डंक ही मारेगा शीशा कमजोर बहुत होता है मगर सच दिखाने से घबराता नहीं है अर्मान सिर्फ उतने ही अच्छे है जिन में स्व अक्त्य ये भी है कि भगवान को मंदिरों से ज्यादा हॉस्पिटल में याद किया जाता है यदि मन में बैर है तो मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा जाना सिर्फ एक सैर है शौक उनके एकसर कम हो जाते हैं जो कम उम्र में ही जिम्मिदार हो जाते हैं इनसान भी बहु जो को सब कुछ देना चाहता है और अपने माबाप का सब कुछ लेना चाहता है कुछ लोग, कुछ लोग खाने के इतने शौकीन होते हैं कि वो दूसरों की खुशियां भी खा जाते हैं उमीद है तो लड़ रही है ऐ जिन्दगी वरना मन तो कब का तूट चुका है जिन्दगी से कभी नाराज ना होना क्या पता आप जैसी जिन्दगी दूसरों का सपना हो जो दिखाई देता है वो हमेशा सच नहीं होता कहीं धोके में आखे हैं कहीं आखों के धोके मुनाफ़ा तो बहुत हुआ होगा तुम्हें मेरी महबबत से मैंने जिन्दगी अच्छा नहीं होता, मुफलिसों के घर के गुल्लक होते तो बड़े सक्त हैं, लेकिन अक्सर मजबूरियों के वार से तूट जाया करते हैं, हर एक समझोता अच्छा नहीं होता, महबत में छोटा सुराग भी बड़े जहास को ले डूपता है, खत्रे की निशान से उपर बह रहा है, उम्र का पानी, वक्त की बरसात है कि थमने का नाम ही नहीं ले रही, सोचते हैं गिरा दे हम सभी रिष्टों के खंडहर, इन मकानों से किराया भी नहीं आता, यहे जो मुस्कुराहटों का लिबास पहना है मैंने, असल में उदासियों पर रफू करवा कर आया तूट कर बिखर ही जाते हैं, समेटनी की जहमत कौन करे, अब लोग नया काँच ही ले आते हैं, रिष्टों की जमावट आज कुछ इस तरह हो रही है, बाहर से अच्छी सजावट और अंदर से स्वार्थ की मिलावट हो रही है, जब मैं डूबा तो समंदर को भी हैरत हु किताबों की दोस्ती बहुत कमाल की होती है, वो हमसे बाते तो नहीं करती, लेकिन वो हमें बहुत कुछ सिखाती हैं, तुम मजबूत हो जाओगे तो जिन्दगी और जमाना कोई मजबूर नहीं कर पाएगा, कुछ नहीं मिलता दुनिया में मेहनत के बगेर, मेरा अपना सा भी दूप में आने से मिला, अगर जिनको गरीबी की वज़ा से शादियों में नहीं बुलाते हैं न, अक्सर वही गरीब लोग जनाजे में सबसे पहले शामिल होकर, तुम्हारे जनाजे की शान बढ़ाते हैं, एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल दिया करो, बस कुछ इसी तरह अपने आपको संभाल लिया करो, लोग खारापन देखकर किनारे से ही लोट गए, यदि गहराई में उतरते तो मोती भी मिल जाते, उड़ने में बुराई नहीं हैं, आप भी उड़ें, लेकिन उतना ही, जहां से जमीन साफ दिखाई देती हो, लोग कहते हैं एक दिन में कुछ नहीं होता, लेकिन मेरी मेहनत कहती है, सब्र रख, एक दिन सब कुछ होगा,